खड़े रहो भाई यह तुमने आगू जहां से क्या बखवास्वर भाई थी इसके बाद तुम अपना मूह दिखाने के काबिल नहीं रहे मुझे कुछ नहीं कह रहा था क्या मतलब यह लेड़ खड़ा क्यों रहे हो सिद्धे खड़े रहो जी जी अरे कमाल पाशा जाने दो बच्चा घवरा रहा है भाई कमाल है इस बेहुदा फर्माई से पहले इस साबजादे को किसी किसम की घवराण नहीं थी कोई लड़ खड़ाण नहीं थी अरे बच्चा है उसके दिल में आया उसकी कह दिया तुम तो बात को हवा ही बना लेते हो हाँ कफ तो इतना बड़ा हो गया टू मच हाइट अर अकल घुतलों में उमीद के साथ सथ तुम्हें भी डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा मैं ये कह रहा था आप एक बार उमीद से बात कर लें मुझे नहीं लगता भा मानेगी अरे मानना तो पड़ेगा और इस बार जब डॉक्टर विजिट करेगा मैं खुद वा मौजोज रहूंगा क्या डॉक्टर ये डॉक्टर बीच में कहां से आ गया मैं उमीद की शादी की बात कर रहा हूं कि वो बलीद के लिए कभी भी नहीं मानेगी अरे ये फरुबाइशी प्रोडाम कहां से चल पड़ा मैंने जो फैसला कर लिया है कर लिया बस हाथ दिखा लाला वेटा लाला वेटा अरे ये तो मेरे प्यार है बिटा प्यार ये हया के साथ जाती है अरे जाती तो बहुत ही के बड़ी के होते वे चोटी की शाती कर रहे थे वाच चछी आप तो बिल्कुल कराची के मौसम की तना बदल गई है अरे अरे बती जाता रहे हो पाशन साथ तर डो टो बात करते हैं रुको तो अरे सोना तो एकदम खरा है और डिजाइन भी बहुत अच्छा है तो मसला क्या है उसको ये डिजाइन पसंद नहीं बोटी की बात नहीं है उसको दूला नहीं पसंद अरे तो किसको अपना दुल्हा पसंद होता है तुम्हारे दादा जान भी जब चुस्त पजामे के उपर पांच बालिश का कुर्टा पहन आये थे ना तो मुझे भी बिल्कुल अच्छे नहीं लगे थे कुर्टा शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया था इस दूले को भी बता दो कि उसका कुर्टा टखनों से नीचे नहीं आएगा तो ये शादी ही नहीं होगी कपड़े के मामले में कोई गंजूसी नहीं करनी आपुछान भाजामे और कुर्टों का मसला नहीं है उमीद की शादी होरी है, उमीद की मर्जी के बغیर अरे तो मेरी भी शादी मेरी मर्जी के बगहर ही हुई थी वो तो तुम्हारे दादा जान जब दूला बनकर आये थे चेहरे पर ऐसे करके फूलों का सहरा था आगे रुमाल यू रखा हुआ था फिर निकाह के बाद शर्मा शर्मा के दूर से मुझे देख रहे थे और पहली नजर मेरी उन पर गई और उसके बाद बस मैं खामोश सी हो गई उनकी शेरवानी किस रंग की बादा में या कास में अबेड में या सुर्माई शेरवानी थी ना हाँ है चेडिया उड़ गई चेडिया